नमस्कार मित्रों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल पे। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि ए और बी नाम वाले जोड़े और उनका वैवाहिक जीवन कैसा रहने वाला है। तो दोस्तों, आइए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरा आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा कि यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो दोस्तों, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ इसी तरह की वीडियो देखने के लिए आप हमारे वीडियो के नीचे जो घंटे वाला बटन है उसे प्रेस कर दें, ताकि रोज़ाना आपको एक नया वीडियो देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों, आइए हम बात करते हैं कि ए और बी नाम वाला जोड़ा कैसा रहने वाला है। दोस्तों, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, हो सकता है इसमें आपका भी नाम शामिल हो और इस वीडियो में आपके जीवन साथी का भी नाम हो। दोस्तों, ए और बी नाम वाले जोड़ियाँ बेहद ही अच्छी जोड़ी मानी जाती है। कहा जाता है कि यह दोनों जोड़ियाँ बेहद ही सेंसिटिव होती है और बेहद ही चालाक किस्म की जोड़ी होती है। यह दोनों जोड़ी मिलकर किसी भी व्यक्ति को बेवकूफ़ बना सकती है। दोस्तों, बी नाम वाले व्यक्ति अंतर्मुखी होते हैं, अर्थात दोस्तों वह अपने विचारों को अपने अंदर रखते हैं और यह किसी प्रकार के वाद विवाद में पड़ना नहीं चाहते हैं, बेहद ही दूर रहते हैं। यह लोगों से अपनी पर्सनालिटी काफ़ी अधिक ही मेंटेन करके रखते हैं। दोस्तों, यह दोनों जोड़ियाँ पर्सनालिटी के मामले थोड़ा सा अपोजिट होते हैं। तो दोस्तों, पर्सनालिटी के मामले में थोड़ा सा दिक्कत आ सकता है इन दोनों जोड़ियों के बीच में। ए नाम वाले थोड़ा सा अलग होते हैं और बी नाम वाले थोड़ा सा अलग होते हैं। तो दोस्तों, इस जगह पे इन दोनों को समझना पड़ेगा। दोस्तों, अब हम बात करते हैं इन दोनों के नेचर के बारे में। दोस्तों, ए नाम वाले व्यक्ति लड़का हो या लड़की हो, स्वभाव के बेहद ही अच्छे होते हैं। दोस्तों, ए नाम वाले व्यक्ति या स्त्री या या किसी लड़की के अंदर बेहद ही साहस भरा होता है। यह अपने साहस के द्वारा किसी भी अच्छे कार्यों को पूर्ण कर लेते हैं और उसको अंत तक अंजाम दे देते हैं। दोस्तों, बी नाम वाले व्यक्ति अपने विचारों को अपने अंतर मन में रखते हैं, इसलिए अपने बात को कहीं प्रकट नहीं कर पाते हैं। दोस्तों, नेचर के भी मामले में थोड़ा सा परेशानियां आती हैं, लेकिन दोस्तों इतनी तो हर इंसान के जीवन में थोड़ा थोड़ा तो एडजस्ट करना ही पड़ता है, तभी जाकर इंसान का ज़िंदगी बहुत ही बेहतरीन होता जाता है। दोस्तों, ए नाम वाले व्यक्ति काफ़ी ही दृढ़ संकल्प वाले होते हैं और वह काफ़ी ही साहसी होते हैं। यह किसी भी व्यक्ति से बिल्कुल ही नहीं डरते और ना ही किसी भी मामले में अपना पैर पीछे खींचते हैं। यह अपने शर्तों के मुताबिक अपना ज़िंदगी जीना बेहद ही पसंद करते हैं। इनके पास कभी भी पैसों की कमी नहीं होती। दोस्तों, बी नाम वाले व्यक्ति सोचते तो बहुत हैं, लेकिन सपने तो बहुत देखते हैं, लेकिन सोचने के मामले में ही रह जाते हैं। लेकिन दोस्तों, ये अपने काम और करियर को लेकर बेहद ही सचेत होते हैं। दोस्तों, एक बात इनमें भी बहुत ही अच्छी खासियत है कि अपने अपने कार्यों को अंजाम देकर ही दम लेते हैं। ये अपने विचारों को किसी से आदान प्रदान नहीं करते और शांत होकर के और बिल्कुल ही चुपचाप रह करके अपने कार्यों को अंजाम दे देते हैं। दोस्तों, बी नाम वाले व्यक्ति भी बहुत ही ठीक ठाक पैसा कमा लेते हैं। अर्थात सफलता के मामले में ये भी अच्छे रहते हैं, लेकिन उतनी ऊंचाइयों तक नहीं पहुंच पाते हैं जहां तक इनका सोच होता है। लेकिन दोस्तों, यह किसी व्यक्ति से कम भी नहीं रहते हैं। दोस्तों, यह दोनों जोड़ियां व्यवहार के मामले में बेहद ही अच्छे माने जाते हैं। यह किसी भी रिश्ते को लेकर बेहद ही गंभीर होते हैं। यह एक दूसरे से लगाव के मामले में बेहद ही आगे माने जाते हैं। कहा जाता है कि यह दोनों जोड़ियां जब एक साथ रहे तो दोस्तों, यह बहुत ही ऊंचाइयों तक पहुंच सकते हैं। दोस्तों, ए बी नाम वाले दोस्त हो या पत्नी हो, पति हो या प्रेमी प्रेमिका हो, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। यह अपने ऊंचाइयों को छू कर ही मानते हैं और एक दूसरे का बखूबी साथ देते हैं। दोस्तों, इन दोनों जोड़ियों के बीच में अगर किसी प्रकार का मोटाव या गलतफहमी ना हो तो यह दोनों जोड़ियां अपने जीवन में हर असंभव कार्य को संभव कर सकता है। दोस्तों, यह जोड़ी कई मामलों में एक दूसरे का स्वभाव मैच नहीं करता है, लेकिन दोस्तों उससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। यह जोड़ी उतना व्यवहार मेंटेन कर लेता है और एक दूसरे को एडजस्ट कर लेते हैं। दोस्तों, ए और बी नाम वाले व्यक्ति के शादीशुदा लाइफ की हम बात करें तो दोस्तों, यह बेहद ही भावपूर्ण होता है। अर्थात एक दूसरे को बहुत ही ज़्यादा इमोशनल लेते हैं और एक दूसरे को बहुत ही बेहतरीन ट्रीट करते हैं। दोस्तों, ए और बी नाम वाली जोड़ियों के बारे में ये कहा गया है कि यह जोड़ी शादी के पहले या शादी के बाद, यह स्टूडेंट लाइफ में और स्टूडेंट लाइफ के बाद शादीशुदा ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा तरक्की के तरफ ध्यान देते हैं और बहुत ही ऊंचाइयों तक पहुंचते हैं। यह प्रेम के मामले में भी बहुत अच्छा जोड़ा साबित होते हैं। यह जोड़ा एक दूसरे के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाते हैं और इन दोनों जोड़े के बीच में किसी प्रकार का मिलावट नहीं होता है और यह जो जोड़ा एक दूसरे के बीच में कभी तीसरे को नहीं आने देते हैं और किसी भी हद तक और किसी भी मामले में भी किसी तीसरे को नहीं आने देते हैं। तो दोस्तों, मेरा यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार मित्रों, धन्यवाद।